नमस्कार, Cnews Bharat में आप सभी का स्वागत है। मैं आपके साथ ऋचा सिंह। पद्म भूषण, पद्म विभूषण से सुशोभित देश के दिग्गज उद्योगपति रतन टाटा अब हमारे बीच नहीं रहे। जी हां, भारत के रत्न रतन टाटा ने दुनिया को हमेशा हमेशा के लिए अलविदा कह दिया। बुधवार देर शाम उनका निधन हो गया। छियासी साल की उम्र में उन्होंने मुंबई के ब्रीच कैंडी अस्पताल में अंतिम सांसें ली। उन्हें उम्र संबंधी स्वास्थ्य समस्याएं होने के चलते अस्पताल में भर्ती कराया गया था, जहां इलाज के दौरान उन्होंने दम तोड़ दिया। उनके जाने से देश ही नहीं बल्कि विदेश में भी शोक की लहर है। उनका व्यक्तित्व ही ऐसा था, हमेशा दूसरों की मदद के लिए खड़े रहना, जरूरतमंदों गरीबों के लिए दान करना, जानवरों के प्रति इतना लगाव होना, ये सारी खूबी ही तो रतन टाटा को खास बनाती है। ऐसे में उनके जाने से देश को एक बहुत बड़ी क्षति हुई है जिसे कभी भी पूरा नहीं किया जा सकता। 28 दिसंबर 1937 में जन्मे रतन टाटा ने 21 साल तक मुख्य भूमिका में रहते हुए टाटा समूह का नेतृत्व किया और ग्रुप की कंपनियों को बुलंदियों पर पहुंचाया। उन्होंने ग्रुप के बिजनेस से जुड़े पांच ऐसे फैसले लिए जिनके जरिए टाटा समूह की नई तकदीर लिखी गई और उसे घर-घर तक पहचान मिली। आइए जानते हैं इनके बारे में। 28 दिसंबर 1937 को पारसी फैमिली में जन्मे रतन टाटा का जीवन लोगों के लिए प्रेरणादायक रहा है और ऐसे कई उदाहरण मौजूद हैं। उन्होंने अपनी ही कंपनी में कर्मचारी बनकर काम किया तो दूसरी ओर अपने कारोबार से होने वाली आमदनी का 60% से ज्यादा हिस्सा दान करके देश के सबसे बड़े दानवीरों में शुमार रहे। यही नहीं, उन्होंने अपनी काबिलियत के दम पर जिस बिजनेस को छुआ उसे सोना बना दिया और कई लोगों की किस्मत भी बदल दी। रतन टाटा का पहला बड़ा काम, JRD tata का उत्तराधिकारी बनने के बाद रतन टाटा ने कई ऐसे फैसले किए जिसने टाटा समूह की आय को 40 गुना बढ़ाया और कंपनी का प्रॉफिट करीब 50 गुना तक बढ़ा। इस कड़ी में सबसे अहम फैसला साल 2000 में दुनिया की सबसे बड़ी चाय कंपनी Tetley का अधिग्रहण करना रहा। ब्रिटिश चाय कंपनी Tetley के अधिग्रहण के बाद टाटा समूह को यूरोपीय बाजार में अपनी बढ़त बनाने में मदद मिली। इसके बाद टाटा दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी चाय कंपनी बन गई और उसने यूनिलीवर के ब्रुक ब्रांड को चुनौती देना शुरू किया। इतना ही नहीं, इससे टाटा समूह का नाम यूरोप के घर घर पहुंचा। रतन टाटा का दूसरा काम tata tea से ही जुड़ा एक अहम कैंपेन जागो रे रहा। 2007 में जब ये विज्ञापन अभियान लॉन्च हुआ तब रतन टाटा ही कंपनी के प्रमुख थे। भ्रष्टाचार विरोधी इस विज्ञापन अभियान ने इंडियन मार्केट में दो तरह से टाटा समूह की पहचान मजबूत की। रतन टाटा का तीसरा काम, रतन टाटा के जीवन का सबसे अहम पल जनवरी 2008 रहा। यही वो महीना था जब उन्होंने देश को 1 लाख रुपए से कम कीमत वाली Tata Nano कार दी। रतन टाटा के इस प्रोडक्ट ने देश के हर घर में टाटा के नाम को जगह दी। उन्होंने आम आदमी के कार खरीदने के सपने को साकार कर दिखाया।
रतन टाटा का चौथा काम, tata motors का कार बिजनेस जब ठप पड़ने लगा तो कई लोगों ने रतन टाटा को इसे बेचने की सलाह दी। ford इसे खरीदने के लिए राजी हो गई और डील साइन करने के लिए रतन टाटा को अमेरिका में कंपनी के हेडक्वार्टर बुलाया गया। मीटिंग के दौरान ford के चेयरमैन ने रतन टाटा से कहा कि वो उनकी कंपनी खरीदकर उन पर एहसान करेंगे। ये बात रतन टाटा को रास नहीं आई। बाद में जब 2008 में ford लगभग दिवालिया होने की कगार पर पहुंच गई, तब टाटा ने ही ford से luxury car company Jaguar Land Rover को खरीदा। रतन टाटा का पांचवा काम, रतन टाटा ने कई मौकों पर ग्रुप की पहचान ऐसी कंपनी के तौर पर कराई जो मुश्किल के वक्त में देश की मदद करने को आगे रहती है। फिर बात सुनामी की हो या फिर corona काल की। corona के समय जब देश मुसीबत में था तब उन्होंने 1500 करोड़ रुपए का दान किया था। पद्म विभूषण रतन टाटा दुनिया के सबसे प्रभावशाली उद्योगपतियों में से एक थे, फिर भी वो कभी अरबपतियों की किसी सूची में नहीं आए। उन्होंने 30 से अधिक कंपनियों को नियंत्रित किया जो छह महाद्वीपों के 100 से अधिक देशों में संचालित थीं। फिर भी उन्होंने एक साधारण जीवन जिया। वो ऐसे कॉरपोरेट दिग्गज थे जिन्हें शालीनता और ईमानदारी के गुणों वाला पंथ निरपेक्ष संत माना जाता था। यही कारण है कि उनके जाने के बाद आज पूरे देश गमगीन है। ऐसा दिग्गज और दयालु उद्योगपति हमेशा हमारे दिल में जीवित रहेंगे। नमस्कार।